हेलो फ्रेंड्स, आज का ये जो वीडियो है वो उन रिसर्चर्स के लिए है जो अभी अपने research में बिल्कुल नए हैं। तो जो सबसे एक बड़ा चैलेंजिंग टास्क है वो ये है कि हम कैसे फाइंड आउट करें कि हमें कौन सा journal देखना है या कहाँ से पढ़ना है, कैसे journal फाइंड आउट करें। जैसे कुछ लोग करते हैं कि रैंडमली गूगल किया, टॉपिक, टाइटल, कीवर्ड्स, जो पेपर आए सामना, जो जो पेपर सामने आए उसी को उन्होंने पढ़ना शुरू कर दिया। तो मुझे लगता है कि अच्छे रिसर्चर के लिए ये एक गुड प्रैक्टिस नहीं है। आ, सबसे जो ज़रूरी चीज़ है वो है कि सही journal फाइंड आउट करना कि ये कौन सा journal बढ़िया है, आ, हमें कौन सा journal पढ़ना चाहिए। क्योंकि अगर आप अच्छे क्वालिटी journal नहीं पढ़ रहे हैं, आप लो क्वालिटी के journal पढ़ रहे हैं, तो हो सकता है कि शुरू में ही आपका जो कॉन्सेप्ट है वो कुछ उसमें गलत वो कुछ गलत हो जाए या उसमें कुछ गलत कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में चला आए और आप उसी डायरेक्शन में सोचना शुरू करते हैं। तो it may hamper your entire research career और it will kill your initial times. तो सो सबसे अच्छा प्रैक्टिस है इस वीडियो में जो हम डिस्कस करने वाले हैं कि हमें राइट journal फाइंड आउट कैसे करना है, और अगर राइट journal फाइंड आउट कर लिए तो ये देखना कैसे है कि वो journal कितना बढ़िया है। वो journal पहले तो ये देखना है कि बढ़िया है कि नहीं, और अगर बढ़िया है तो कितना बढ़िया है, और क्या उस journal उस एरिया में कोई और journal है जो उससे भी बेहतर है। तो हम आज के इस वीडियो में धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे और ये फाइंड आउट करेंगे। तो सबसे पहला चीज़ है कि हमें जो कीवर्ड्स टाइप करने हैं, कीवर्ड्स तो लोगों को पता ही होता है कि हमें किस एरिया में काम करना है। जैसे फॉर my case हमें काम करना है फ्रैक्चर मैकेनिक्स के क्रैक आइडेंटिफिकेशन में, तो हम डायरेक्टली गूगल में क्रैक आइडेंटिफिकेशन टाइप नहीं करेंगे। हम क्या करेंगे, सबसे पहले जाएंगे Sciencedirect पे। Sciencedirect पे आए, ये एक प्लेटफॉर्म है जहाँ पे सारे journal आपको मिलेंगे। तो यहाँ पे हम इसके कीवर्ड्स में आएंगे और यहाँ पे जो अपना कीवर्ड्स है क्रैक आइडेंटिफिकेशन, आइडेंटिफिकेशन वो हम डालेंगे। उसके बाद हम सर्च पे क्लिक कर दिए तो यहाँ पे बहुत सारे journal खुल गए। तो इसमें भी कुछ जर्नल्स अच्छे हैं, कुछ जर्नल्स बहुत अच्छे हैं, कुछ जर्नल्स अच्छे नहीं हैं, कुछ जर्नल्स ख़राब भी हैं। तो जो एक्सपर्ट एक्सपर्ट लोग हैं उन्हें तो पता है कि भाई ये journal बढ़िया है। जैसे मेरे केस में ये जो journal है आपका इंजीनियरिंग स्ट्रक्चर्स, ये बढ़िया journal है। लेकिन इससे जो पहले ये सारे दिख रहे हैं, Procedia, structural integrity, applied acoustics, ये अच्छा journal है, मेजरमेंट भी अच्छा journal है, थ्योरेटिकल एंड अप्लाइड फ्रैक्चर ये भी बढ़िया है। लेकिन ये जो शुरू में दिख रहा है ये अच्छा है कि नहीं है, ये हम कैसे पता करें? तो सबसे पहले ये आया, पहला आया, चलो इसको खोल लेते हैं। पहला journal हमने खोल लिया। अब दिखा, अब हमें देखना है सिंगल ग्लैंस में कि ये कैसा है। तो सबसे पहला जो चीज हम पकड़ेंगे वो पकड़ेंगे वॉल्यूम। जैसे इस journal का वॉल्यूम 172 है। इट मीन्स कि अगर किसी journal का वॉल्यूम 60-70 से ज़्यादा हो, 50-60 के राउंड में हो, तो वो एवरेज journal आता है। अगर उससे ज़्यादा हो तो वो journal बढ़िया बढ़िया journal कहा जाता है। और जिस journal का वॉल्यूम जितना ज़्यादा होगा वो journal उतना बढ़िया होगा। तो पहला चीज़ है कि हम पकड़ेंगे ये वॉल्यूम। तो ये वॉल्यूम ज़्यादा है मीन्स journal बढ़िया है। तो अब हम जो इस स्क्रीन पे जो हमारा इंटरफेस उभर रहा है, इस पे बहुत सारी चीज़ें हैं जो एज ए रिसर्चर हमें पता होनी चाहिए। जैसे ये, तो ये जो नाम है आपका, ये जो इल्सवेयर लिखा हुआ है, ये पब्लिशर है। इनिशियल फेज में आ, कुछ लोगों को इस इसमें भी कंफ्यूजन होता है कि ये क्या है। ये पब्लिशर इल्सवेयर है। ये जो है मैकेनिक्स ऑफ मटेरियल्स, ये journal का नाम है। ये जो वॉल्यूम आपको दिख रहा है ये वॉल्यूम है। ये डिपेंड करता, ये एक साल में एक या दो या तीन वॉल्यूम बनते हैं, डिपेंड करता है journal पे। और ये है कि वो कब पब्लिश हुआ है, और ये है कि उसको इनिशियल एक नंबर अलॉट किया गया है, बाद में इसको पेज नंबर से कन्वर्ट कर दिया जाएगा। तो अब उसके बाद ये उस journal का टाइटल है। तो अब ये देखना है कि यहाँ से और क्या हम देख सकते हैं। तो यहाँ से एक बात हम एक चीज और देख सकते हैं, वो ये है कि इस journal की स्पीड क्या है। जैसे कई सारे जो रिसर्चर्स होते हैं वो journal डाल देते हैं किसी में, बिना स्पीड देखे, बिना सारा कुछ देखे, बिना एनालाइज किए, और पता चलता है कि दो साल एक साल जो रिव्यू में ही रह गया है, आ ही नहीं रहा है रिव्यू। तो यहाँ से आप इसका स्पीड देख सकते हैं। जैसे ये journal है, ये आ, ये जो ऑथर हैं, ये सारे ऑथर हैं, आ, ये ऑथर जो हैं इन्होंने 26 जनवरी 2022 को इसको कम्युनिकेट किया, फिर भी उनका रिव्यू होकर के आया, और रिव्यू होने के बाद इन्होंने 10 मई को इसको दोबारा सबमिट किया, और ये 16 जून को ये journal जो है वो एक्सेप्ट हो गया। तो इस journal में यहाँ से हमें दिख रहा है कि लगभग पाँच, चार से पाँच महीने इस journal को लगे हैं रिव्यू होके जमा होने में, और ये छः महीने में ये ऑनलाइन अवेलेबल हो गया है। तो कह सकते हैं कि ये डिसेंट स्पीड है, इतना स्पीड तो एवरेज सारे journal का रहता ही है। और उसके बाद ये सारा क्राइटेरिया तो आप लोगों को पता ही है। तो बेसिकली यहाँ से हमने देखा कि सिर्फ Sciencedirect में हम आएंगे, यहाँ पे सारे journal ऑलमोस्ट अच्छे journal ही हैं। अब उन अच्छे journal में कौन सा journal की क्वालिटी कैसी है, कौन सा journal अच्छा है, जैसे हम ये देख लेते हैं, इंजीनियरिंग स्ट्रक्चर्स को देख लेते हैं एक बार, अप्लाइड एकॉस्टिक्स को भी खोल लेते हैं, इंजीनियरिंग स्ट्रक्चर्स को भी देख लेते हैं। इन तीन चार journal में सिर्फ देख करके, एक ग्लेंस में देख करके पता करना है कौन सा कितना बढ़िया है। तो जैसे इसका वॉल्यूम, मैकेनिक्स ऑफ मटेरियल्स का वॉल्यूम वन हंड्रेड सेवेंटी टू है, अप्लाइड एकोस्टिक्स का वॉल्यूम 197 है। इट मीन्स कि applied acoustics generally mechanics of material से थोड़ा ज़्यादा बढ़िया journal है। या कह सकते हैं कि दोनों कंपेरेबल है। जैसे इंजीनियरिंग स्ट्रक्चर्स की बात अब हम करते हैं तो इंजीनियरिंग स्ट्रक्चर का वॉल्यूम 272 है। तो यहाँ से हम ये फाइंड आउट कर लिए, सीधा कीवर्ड्स से दिए, सर्च किए और ये फाइंड आउट कर लिए कि इंजीनियरिंग स्ट्रक्चर्स जो है वो इन दोनों से बेहतर journal है। इन दोनों से कहने का मतलब अप्लाइड एकोस्टिक्स से और हमारा ये मैकेनिक्स ऑफ मटेरियल से इंजीनियरिंग स्ट्रक्चर्स बढ़िया journal है। अब है कि journal में एक जो नया टर्मिनोलॉजी आता है कि कौन सा journal कितना बढ़िया है, वो है कि उसका क्यू फैक्टर, कि क्यू फैक्टर मतलब Quartile फैक्टर। तो वो वो क्या होता है Quartile फैक्टर, कैसे ये Quartile फैक्टर आता है और ये कैसे बनता है, तो अब हम ये डिस्कस करेंगे। तो हम बात कर रहे थे कि Quartile क्या होता है, हम कैसे फाइंड आउट करेंगे कि किस journal की Quartile कितनी है। तो Quartile जो होता है, जिसको क्यू रैंकिंग भी बोलते हैं, ये चार है। चार Quartile का मतलब की हो गया कि एक को हम अगर Quartile का मतलब वन बाई फोर्थ, तो ये चार Quartile है, Q one, Q two and Q Q three and Q four. तो मान लीजिए कि किसी स्पेसिफिक एरिया में हंड्रेड journal है, किसी भी एरिया में, जैसे हमारा एरिया है करेक्ट आइडेंटिफिकेशन, तो इसमें मान लेते हैं हम कि इसमें टोटल सौ journal है, टोटल सौ journal है, hundred, total number of journal is hundred. तो इसमें एक से लेकर के पच्चीस तक, सबसे पहले तो इस जो हंड्रेड journal है इसका जो इम्पैक्ट फैक्टर होता है, इम्पैक्ट फैक्टर हम बताएंगे कि क्या होता है। ये जो इम्पैक्ट फैक्टर के अकॉर्डिंगली इसको हम अरेंज कर देंगे और उसमें रैंक एक से लेकर के पच्चीस तक जो जर्नल्स आएंगे उसको हम बोलेंगे कि ये Q one Q one journal है, ये Quartile 1 का journal है। फिर जो 26 से 50 तक जो journal आएंगे इसको हम बोलेंगे कि ये Q2 journal है। फिर जो 51 से 75 तक आएंगे इसको हम बोलेंगे कि ये भैया Q3 journal है। कुछ journal 75 से लेकर के 100 तक आएंगे तो उसको हम बोलेंगे कि ये Q4 journal है। लाइकवाइज कि अगर किसी एरिया में 150 हैं तो इसको भी चार पार्ट में डिवाइड कर दीजिए, तो उसके अकॉर्डिंगली हम आ, ये Quartile Q1, Q2 और Q3 आइडेंटिफाई करते हैं। और जनरली ये माना जाता है कि Q1 से लेकर के Q2 तक में सारे journal अच्छे आ जाते हैं। आ, पर ये आ, ये इसका जो क्राइटेरिया है वो है इम्पैक्ट फैक्टर। इम्पैक्ट फैक्टर क्या होता है? तो इम्पैक्ट फैक्टर कहता है कि किसी भी journal का दो साल में, जैसे मान लीजिए कि 2021 में इंपैक्ट फैक्टर किस journal का हम निकाल रहे हैं, तो हम पहले इसको देखेंगे कि 2019 से 2019 और 2020 में कितने कितनी कितने पेपर पब्लिश हुए और उन पेपरों को कितनी बार साइट किया गया। तो मान लेते हैं कि इसमें अगर पेपर पब्लिश हुए 100 और टोटल नंबर ऑफ साइटेशन हुआ 375 और पेपर पब्लिश हुए 100, तो इसका इंपैक्ट फैक्टर हो गया 3.75। तो इस इस तरह से हम अरेंज कर लेंगे इसको और वहां से आइडेंटिफाई कर लेंगे कि Q1, Q2, Q3, Q4 है। तो यहाँ से सिंपली जरूरी नहीं है कि जिस journal का इंपैक्ट फैक्टर ज्यादा हो वो journal बढ़िया हो, ये जरूरी नहीं है, क्योंकि ये टोटली साइटेशन पे डिपेंड करता है। और ऐसा हो सकता है, हालांकि ऐसा ज़्यादातर नहीं होता है, लेकिन आ, कुछ केसेस में ऐसे होते हैं कि journal ज़्यादा अच्छे नहीं भी हो फिर भी उसका जो इम्पैक्ट फैक्टर है वो ज़्यादा होगा, और कुछ जर्नल्स बड़े हैं, बढ़िया journal हैं, फिर भी उसका साइटेशन ज़्यादा नहीं है। ये बहुत सारे फैक्टर्स हैं, आ, वो आ, एक अलग अपना टॉपिक है, उस पर हम लोग कभी बाद में देखेंगे। तो यहाँ पे यहाँ पे हमने देखा कि आ, एक सही तरीका कैसे होता है journal सर्च करने का, और एक ग्लेंस में हम लोग कैसे देखेंगे कि journal जो है वो बढ़िया कैसे, कितना बढ़िया journal है। फिर वहां से हमने देखा कि Q1, Q2, Q3, Q4 क्या होता है, Q1, Q2 में जर्नल्स कैसे अरेंज होते हैं, उनका क्राइटेरिया क्या है। अब हम लोग जो मेजर चीज देखेंगे कि हम फाइंड आउट कैसे करेंगे। जैसे हमने Sciencedirect डॉट कॉम से तो देख लिया कि journal कितना बढ़िया है, जैसे हमने देखा कि इंजीनियरिंग स्ट्रक्चर का 272 था उसका जो वॉल्यूम, तो वो ज़्यादा पुराना journal है तो ज़्यादा बढ़िया journal है। तो अब हमें ये देखना है कि इंजीनियरिंग स्ट्रक्चर्स Q1 में आता है, Q2 में आता है, Q3 में आता है। जनरली ये होता है कि जो बढ़िया journal है वो आपको Q1 Q2 में आ जाएंगे, लेकिन ये जरूरी नहीं है कि वो आ जाएंगे। तो अभी हम देखेंगे कि आ, हम Q1 किसी journal की Q रैंकिंग कैसे देखेंगे। तो ये जो Q1 Q2 का जो कॉन्सेप्ट है बेसिकली वो आया है क्लैरिवेट से। तो क्लैरिवेट में अब हम लोग सर्च कैसे करेंगे, सबसे पहले तो Web of science सर्च करेंगे। Web of science सर्च करके कुछ इंटरफेस खुलेगा। चलो हम भी वहीं से शुरू करते हैं। Web of science करेंगे, ये इंटरफेस कुछ खुलेगा। यहाँ पे आपको अगर आप टॉपिक का नाम जानते हैं तो उसके नाम से भी सर्च कर सकते हैं, टाइटल जानते हैं वहाँ से भी सर्च कर सकते हैं, ऑथर जानते हैं वहाँ से भी सर्च कर सकते हैं। अगर आप बिल्कुल ही शुरुआती स्टेज में हैं, आपको कुछ पता नहीं है, तो आप इसको ऐसे रहने दीजिए, ऑल फील्ड रखिए। यहाँ पे आप सिर्फ कीवर्ड्स देखिए, क्योंकि ये हमारा जो वीडियो है ये प्राइमरीली उनके लिए है जो बिल्कुल नए हैं। तो हमें सिर्फ कीवर्ड्स पता होगा कि भैया हमें इस एरिया में काम करना है। तो मैं जैसे मेरा एरिया है क्रैक आइडेंटिफिकेशन, इसमें मैं करता हूँ। मैंने ये खोल दिया क्रैक आइडेंटिफिकेशन, तो वहाँ से ये journal आया। ये बहुत सारे जर्नल्स आपके स्क्रीन पे उभर के आए।
तो इनमें से हमें देखना है कि जैसे ये उसमें भी था एक्सपेरिमेंटल मैकेनिक्स, तो ये देखना है कि एक्सपेरिमेंटल मैकेनिक्स कैसा journal है, ये Q1 है, Q2 है, Q3 है Web of science के अकॉर्डिंग। और ये क्यू रैंकिंग जो है वो Web of science के इसी के अकॉर्डिंग हम बात करेंगे, Web of science के अकॉर्डिंग ही। तो इसमें हमको सर्च करना है इस पे, ये जो है ना जून 2005 के बाद ये जो दिख रहा है ना जून जुलाई 2003, नवंबर 2011, इसके बाद जो दिख रहा है ये लिंक, ये लिंक journal का नाम है। तो जैसे हमें इस journal का पता करना है तो इस पर हम क्लिक कर दिए, ये इंटरफेस उभर के आया हमारा। तो अब हमें यहाँ पे ये दिख रहा होगा कि ये जो कैटेगरी है इसका जेसीआर कैटेगरी है, journal साइटेशन जो है रिकॉर्ड, इसका जो कैटेगरी है journal साइटेशन रिपोर्ट का, वो है material science, characterization and testing. तो इस एरिया में टोटल जो journals Web of science के अकॉर्डिंग अवेलेबल हैं, जो Web of science में जो रजिस्टर्ड हैं वो 32 हैं, और उन 32 में इम्पैक्ट फैक्टर वाइज इसकी रैंकिंग 11वीं है। तो यानी कि 32 को आप आठ से चार से डिवाइड कर दीजिए तो आठ आठ का Quartile बनेगा। तो एक से लेकर के आठ तक होता तो ये Q1 होता, नौ से लेकर के सोलह तक रहेगा तो ये Q2 हो गया। तो इस journal की रैंकिंग ग्यारह है, ये Q2 है और ये Q1 होने के वर्ज पे है। अब हम इस एरिया में देखते हैं मटेरियल साइंस मल्टीडिसिप्लिनरी, इसमें टोटल नंबर ऑफ जर्नल्स जो अवेलेबल हैं वो 345 Web of science के अकॉर्डिंग, और इसमें से इस journal की जो रैंकिंग है वो 219 है। तो ऑब्वियसली ये Q3 में आ जाएगा। तो वैसे ही हम देखेंगे और हमको इसमें डिटेल और क्या देख सकते हैं वो देखना हो तो इसमें आप आइए, रन मोड में आइए, एक नया इंटरफेस खुलेगा, उस इंटरफेस में आपको सारी चीजें दिखेगी। से यहाँ हम आगे ये दिखेगा कि ये आ, किस रीजन है, इस ये journal पब्लिश कहाँ से हो रहा है, तो ये इंग्लैंड का है। तो England, United Kingdom, basically United Kingdom, USA, Netherland, इन सबको थोड़ा ठीक माना जाता है। इसका पब्लिशर स्प्रिंजर है और ये 1997 का ये journal है, तो ये 25 साल पुराना journal है कह सकते हैं। अब हम यहाँ से इसको भी देख सकते हैं, इस journal का इम्पैक्ट फैक्टर कितना है, साल दर साल ये कैसे हो रहा है, इसका ट्रेंड क्या चल रहा है, बढ़ रहा है, घट रहा है। तो यहाँ से देख रहे हैं हम कि इस साल में इसका इम्पैक्ट फैक्टर 2.79 है। तो यहाँ से ये सब चीज़ें हम देखते रहेंगे, वो तो आप कर, करिएगा, खुद से करिएगा तो ज़्यादा ये दिखेगा आपको, फिर धीरे धीरे experties आ जाएगी। टोटल नंबर ऑफ साइटेशन यहाँ पे जैसे ये देख, मैं जो बात कर रहा था कि कैसे इम्पैक्ट फैक्टर डिसाइड करते हैं, वो यहाँ पे है कि 2071 में टोटल साइटेशन ये 7075 टाइम्स ये साइट हुआ है। एक और जो इम्पोर्टेंट चीज़ है जो मैं दिखाना चाह रहा हूँ।
वो ये है कि कंट्रीब्यूशंस बाय ऑर्गेनाइजेशन, ये इंपॉर्टेंट है। ये इंपॉर्टेंट इसलिए है कि यहाँ से आपको ये दिख जाएगा कि इस journal की रेपुटेशन क्या है। जैसे अगर ये journal है आपका, आ, ये इसमें कौन-कौन से कंट्री के लोग और कौन-कौन से ऑर्गेनाइजेशन के लोग इसमें पब्लिश करते हैं। तो जैसे आपको आ, आ, हर कोई तो जानते ही होंगे कि उनके एरिया में बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ कौन सी है, बड़े बड़े research इंस्टीट्यूशंस कौन से हैं। जैसे ये यूनिवर्सिटी है आपका, यूनिवर्सिटी ऑफ पेरिस कैले है, ये सारी अच्छी अच्छी यूनिवर्सिटीज़ का नाम तो हम लोग जानते ही होंगे अपने अपने एरिया में। तो यहाँ से देख करके कि ये बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ के रिसर्चर्स इसमें पब्लिश कर रहे हैं या नहीं। अगर बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ के रिसर्चर्स में पब्लिश कर रहे हैं, it means कि ये वेल एस्टेब्लिश journal है, इसका जो रेपुटेशन है वो बढ़िया है। तो कंपेरिजन के पर्पज से आप इसका सारे journal को देखेंगे, उसके बाद खोलेंगे, उसका लर्न मोड में जाएंगे, ये सारे रिपोर्ट्स आएंगे। इन सारे रिपोर्टों का अलग अलग मतलब है जो यहीं पे बेसिकली लिखा हुआ होगा, आपको दिख जाएगा, आपको मिल जाएगा और समय के साथ धीरे धीरे आप भी इसमें एक्सपर्ट होते चले जाएंगे। तो बेसिकली वही फंडा था हमारा, जो आज का मोटो था कि क्या सही तरीका है नए जो रिसर्चर्स आए हैं उनके लिए कि कौन सा journal बढ़िया है, journal सर्च कैसे करना है, journal फाइंड आउट कैसे करना है, Q1, Q2, Q3, Q4 क्या होती है, ये रैंकिंग डिटरमाइन कैसे होती है और क्या यही एक क्राइटेरिया है या और कुछ है। एक ग्लेंस में हम पता कैसे करें कि ये journal बढ़िया है या या बढ़िया नहीं है, आ, उसका मार्केट में कितना रेपुटेशन है ये पता कैसे करें, ये सारी चीज़ें हमने देखा और उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी।